हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज हम जानेंगे आपके आधार कार्ड से कौन से यहाँ पर खाते में आपका डीबीटी या फिर npci लिंक है और आधार सीडिंग भी आपका है, तो कैसे यहाँ पर चेक करेंगे घर बैठे अपने मोबाइल से, क्या उसकी प्रोसेस होने वाली है, संपूर्ण जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। तो वीडियो को अंत तक बने रहना है और चैनल पर नया है तो आपके अपने चैनल digital suchna यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं माय आधार की एक ऑफिशियल साइट है। इस साइट पे आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि कौन से खाते में आपका एक से ज़्यादा अधिक खाता है, तो कौन से खाते में यहाँ पर npci लिंक है और डीबीटी भी एक्टिवेट है, कैसे यहाँ पर चेक करेंगे। सर्वप्रथम आपको यहाँ पर गूगल पे जाना है। गूगल पे आप माई आधार डॉट इन या यू आई डी पे आप क्लिक करेंगे। इस साइट की लिंक हम इसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप डायरेक्ट क्लिक करके इस साइट पे आ जाएंगे। सर्वप्रथम आपको यहाँ पर क्या करना है, सर्वप्रथम आपको यहाँ पर लॉगिन नाउ पे बटन पे आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको जो 12 डिजिट आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर आपको फिलअप कर लेना होगा। कैप्चर कोड रहेगा वो आपको यहाँ पर कैप्चर कोड आपको दिया रहेगा, वो आपको कैप्चर कोड फिलअप करना होगा। उसके बाद जो यहाँ पर सेंड ओटीपी का ऑप्शन नजर आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपका जो 12 डिजिट अपना आधार नंबर है उस पर एक रजिस्ट्रेशन नंबर, जो मोबाइल नंबर है वो रजिस्टर्ड होगा, उस पर यहाँ पर ओटीपी जाएगी, वहाँ पर आपको ओटीपी डालना होगा और लॉगिन नाउ पे बटन पे हम क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर अपने आधार कार्ड में माय आधार की साइट पे हम लॉगिन कर चुके हैं। आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर हमारा फ़ोटो यहाँ पर आपको नज़र आएगा। उसके बगल में आपको यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप कौन सी लैंग्वेज को यहाँ पर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं। हिंदी, इंग्लिश, मराठी, मलयालम, तमिलनाडु, सब तरह की यहाँ पर भाषा है। आप जिस भी भाषा में आप इसको देखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर काफ़ी सारी सर्विस है। आप अपने आधार कार्ड में जो डॉक्यूमेंट है वो अपडेट कर सकते हैं, आपके आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर अपने आधार कार्ड को पीवीसी कार्ड के लिए ऑर्डर कर सकते हैं और एड्रेस को भी आप यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद काफ़ी सारी सर्विसेज है, आपको यहाँ पर आधार कार्ड को लॉक भी कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं। आपका आधार कार्ड कहाँ कहाँ यूज़ हो रहा है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ऑफलाइन ई के वाई सी भी आप फॉर्म निकाल सकते हैं, पेमेंट हिस्ट्री आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर माई हेड ऑफ फैमिली के माध्यम से आप यहाँ पर अपना भी चेंजेस कर सकते हैं और आधार अपडेट हिस्ट्री भी चेक कर सकते हैं कि कौन कौन कब कब आपने आधार कार्ड यहाँ पर अपडेट हुआ है। अब आपको यहाँ पर नीचे की साइड स्क्रॉल करेंगे तो अब आपके पास एक ऑप्शन नजर आएगा बैंक सीडिंग स्टेटस। यहाँ पर एक इसी ऑप्शन में आप यहाँ पर चेक करेंगे, आपको यहाँ पर बैंक सीडिंग जो है वो यहाँ पर दिख जाएगा। तो जैसे ही हम आपने इस पर क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो Aadhaar bank mapping has been done. तो यहाँ पर जो आपका है आईसीआईसीआई बैंक में हमारा यहाँ पर जो एक्टिवेट है, कब यहाँ पर एक्टिवेट, लास्ट एक्टिवेट 22 मार्च 2017 को यहाँ पर एक्टिवेट हुआ था। इसके माध्यम से आप यहाँ पर देख सकते हैं information of providing through the link of verification from the server of National Payment Corporation of India, जिसे npci भी कहते हैं। इसी के माध्यम से आप सरकार की तरफ से आपका यहाँ पर इसी खाते में आपको पेमेंट डाला जाएगा। इसी प्रकार से आपको भी यहाँ पर चेक कर लेना है कि कौन से खाते में आपका यहाँ पर डीबीटी है और ये वो इनेबल है या नहीं है और एक्टिव भी है या नहीं है, वो भी आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जिन लोगों का एक्टिव है यहाँ पर एक्टिव आएगा और जिन लोगों का यहाँ पर आधार बैंक सीडिंग नहीं है, यदि वो बंद हो चुका है तो उसको भी यहाँ पर इनएक्टिव नज़र आएगा। और कब एक्टिवेट हुआ है, कब यहाँ पर लास्ट अपडेट है, वो भी आप यहाँ पर आप देख पाएंगे और यहाँ पर आप इसको चेक कर पाएंगे। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर चेक कर लेना होगा और माय आधार की साइट पे ही आप यहाँ पर चेक करेंगे ताकि आप सरकार का यहाँ पर फ़ायदा उठा सकते हैं। जैसे यहाँ पर पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत यहाँ पर ई के वाई सी के माध्यम से, डीबीटी के माध्यम से ही पेमेंट आती है और ऐसे ही लाडली बहना के माध्यम से भी यहाँ पर इसी के माध्यम से पेमेंट आने आती है। तो इसी प्रकार की जो भी यहाँ पर वो सर्विसेज है वो यहाँ पर इसी के माध्यम से बैंक आधार बैंक सीडिंग के ही माध्यम से यहाँ पर पेमेंट आती है। और यहाँ पर जो स्कूल कॉलेज के फॉर्म आते हैं, जो स्कॉलरशिप का फॉर्म आता है, वो भी यहाँ पर इन्हीं के माध्यम से अब आधार सीडिंग के ही माध्यम से यहाँ पर पेमेंट अब डाला जाएगा। तो इस चीज़ का आपको याद रखना है। यहाँ पर इसी प्रकार से आपको यहाँ पर स्टेटस चेक कर लेंगे और वेरी सिंपल प्रोसेस है, इस चीज़ का आपको याद रखना है। आप यहाँ पर घर बैठे ही आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आए तो आपके अपने चैनल digital suchna यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो हम पास लाते रहते हैं। तो thank you so much.